Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel sahosoft solutions पर और आप देख रहे हैं हमारा Angular 11 का full tutorial सीरीज।
दोस्तों, जैसा कि पिछले सीरीज में हमने ये देखा कि एंगुलर क्या है, क्यों यूज करते हैं, क्यों हाई डिमांड पर है, Angular 11 कब आया, इन सारे चीज़ों के बारे में हमने डिटेल्स में देखा। और आज जो वीडियो लेकर आए हैं इसमें हम ये देखेंगे कि Angular 11 में काम करने के लिए हमें क्या-क्या इंस्टॉल करना होगा, मीन्स कि किस तरीके से हम अपना डेवलपमेंट एनवायरनमेंट सेटअप करते हैं। एक एक चीज़ स्टेप बाई स्टेप देखेंगे हम, कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है और प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं। प्रोजेक्ट क्रिएट करने के बाद हमें कौन-कौन से ऑप्शंस को चूज करना होता है क्रिएट करते टाइम, ठीक है। और उसके बाद हम हेलो जो डिफ़ॉल्ट पेज है उसको हम देखेंगे कि Angular 11 में जब हम प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो रन करने के बाद प्रोजेक्ट को तो डिफ़ॉल्ट पेज कैसा दिखता है। इन सारे चीज़ों को हम डिटेल्स में भी एग्जाम्पल देखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए स्टेप बाय स्टेप देखिए, क्योंकि ये वीडियो का एक एक मिनट आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो tutorial को। देखिए, Angular 11 में काम करने के लिए आपको चार चीज़ों की ज़रूरत होगी। मतलब Angular 11 का डेवलपमेंट एनवायरनमेंट रेडी करने के लिए, सेटअप करने के लिए आपको चार चीज़ों को इंस्टॉल करना होगा। पहला तो है कि एडिटर, जिसे हम IDE बोलते हैं, मतलब कि कहाँ पर आप कोड करेंगे। देखिए, आप कोई भी प्रोजेक्ट डेवलप करेंगे तो कोई, कोई ना कोई एडिटर चाहिए जहाँ पर आप कोड करेंगे, उसकी ज़रूरत होगी। तो इसके लिए हम यूज करेंगे विजुअल स्टूडियो कोड। अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि विजुअल स्टूडियो कोड हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे और कैसे इंस्टॉल करेंगे। हर चीज़ हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताते चलूँ कि बहुत सारे एडिटर हैं, विजुअल स्टूडियो भी है नॉर्मल, एक विजुअल स्टूडियो कोड की मैं जो बात कर रहा हूँ जिसमें हम काम करेंगे, ठीक है। उसके अलावा भी बहुत सारे एडिटर होते हैं जिसमें हम एंगुलर पर काम कर सकते हैं। लेकिन विजुअल स्टूडियो कोड हम क्यों चूज कर रहे हैं, इसका रीज़न ये है कि देखिए, एंगुलर में जब हम कोडिंग करते हैं तो टाइप स्क्रिप्ट में कोड करना होता है। टाइप स्क्रिप्ट किसका प्रोडक्ट है? माइक्रोसॉफ्ट का। और विजुअल स्टूडियो कोड भी माइक्रोसॉफ्ट का ही प्रोडक्ट है। तो विजुअल स्टूडियो कोड टाइप स्क्रिप्ट को फुली सपोर्ट करता है। मीन्स कि टाइप स्क्रिप्ट का कोड जब हम करते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में तो सारे इंटेलिजेंस प्रोवाइड करता है। कुछ भी टाइप करते हैं तो हमें पहले इंटेलिजेंस दे देता है कि क्या ये टाइप करना चाहते हैं, ये टाइप करना चाहते हैं। मतलब कि सारे लाइब्रेरी जो होते हैं टाइप स्क्रिप्ट के वो सपोर्टेड होते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में। उसके अलावा विजुअल स्टूडियो कोड बहुत ही ज़्यादा लाइट वेटेड होता है।
विजुअल स्टूडियो कोड में और भी चीज़ें होते हैं, जैसे कि हम नॉट ऑपरेटर अप्लाई करके टाइप मारते हैं तो पूरा का पूरा एच टी एम एल लिख दे देता है। बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो विजुअल स्टूडियो कोड हमें प्रोवाइड करता है। इन सारे चीज़ों को हम यूज करके इसी सीरीज में आगे देखेंगे भी, ठीक है। उसके बाद हमें इंस्टॉल करना होगा नोड जेएस। नोड जेएस क्या है, ये भी एक तरीके से फ्रेमवर्क है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन उठता है कि एंगुलर भी एक फ्रेमवर्क है, नोड जेएस भी एक फ्रेमवर्क है, इसमें भी एप्लीकेशन डेवलप किए जाते हैं। तो एंगुलर में काम करने के लिए नोड जेएस की क्या ज़रूरत है, ये एक इंटरव्यू का क्वेश्चन है। इसका आंसर मैं बहुत ही डिटेल्स में अगले वीडियो में दूंगा। अगला वीडियो एक सेपरेट लेकर आऊँगा, नोड जेएस हम क्यों यूज करते हैं एंगुलर 2 से लेकर 11 तक में, एंगुलर जेएस में यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। क्यों इंस्टॉल करते हैं Angular 2 and higher versions में, ठीक है। अगर आपको आता है, आपके पास इसका आंसर है, तो आप ज़रूर हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम आपके आंसर्स का रिप्लाई करेंगे, ठीक है। उसके बाद जैसे ही नोड जेएस इंस्टॉल कर लेते हैं तो आपके सिस्टम में एनपीएम अपने आप इंस्टॉल हो जाता है। एनपीएम का मतलब होता है नोड पैकेज मैनेजर, मतलब कि आपके एप्लीकेशन में जितने भी पैकेजेज होंगे उसको यही मैनेज करेगा। प्रोजेक्ट क्रिएट करते ही बहुत सारे पैकेजेज अपने आप इंस्टॉल हो जाते हैं, वो मैं आपको दिखाऊंगा कितने सारे पैकेज इंस्टॉल होते हैं। उसके बाद अलग से भी कोई पैकेज आप इंस्टॉल करते हैं अपने प्रोजेक्ट में तो उसको भी मैनेज एनपीएम ही करता है। इसके एनपीएम सारे पैकेजेज को मैनेज करने के लिए दो फाइल यूज करता है, पैकेज डॉट जेसन फाइल और पैकेज लॉक डॉट जेसन फाइल, जो कि मैं फोल्डर स्ट्रक्चर में आपको बहुत ही डिटेल्स में समझाने वाला हूँ। उसके बाद आपको एंगुलर का सी एल आई इंस्टॉल करना होगा। सी एल आई मतलब कमांड लाइन इंटरफेस, जहाँ पर आप कमांड लिखते हैं। सी एल आई का क्या बेनिफिट है, हम क्यों यूज करते हैं, इसके बारे में भी मैं आपको एक सेपरेट वीडियो देने, देने वाला हूँ। मतलब कि ये सीरीज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इस सीरीज का हर वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। स्टेप बाई स्टेप देखेंगे तो बहुत सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम एक एक चीज़ स्टेप बाई स्टेप देखते हैं कि कौन सा चीज़ कहाँ से, कौन सा सॉफ्टवेयर कहाँ से डाउनलोड करेंगे, इसका ऑफिशियल वेबसाइट कौन सा है और कैसे इंस्टॉल करेंगे। चलिए सबसे पहले तो हम देखते हैं कि विजुअल स्टूडियो कोड जो है कैसे और कहाँ से डाउनलोड करना है। देखिए विजुअल स्टूडियो कोड डाउनलोड करने के लिए आपको विजुअल स्टूडियो कोड के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, code dot visual studio dot com. तो इस तरीके का इन्वायरमेंट ओपन होगा। चलिए मैं दिखाता हूँ।
तो ये है विजुअल स्टूडियो कोड का ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डाउनलोड फॉर विंडोज, ठीक है, विजुअल स्टूडियो कोड डाउनलोड करने का ऑप्शन दे रहा है कि आप विंडोज अगर आप, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है तो डायरेक्टली इस पर क्लिक करके और डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपका विंडोज अलग है, कोई मैक है, लिनक्स है, तो आप यहाँ से चूज कर लीजिए और अपने विंडोज अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग, देखिए अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज है तो आप डायरेक्टली क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम मैक है, लिनक्स है, विंडोज है, जो भी है, आप यहाँ से अपना ऑप्शन चूज करके डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। दूसरा भी ऑप्शन है, यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से बता देगा कि आपका अपने, अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग आप यहाँ से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे डाउनलोड करेंगे यहाँ पर, यहाँ पर डाउनलोड होने लगेगा। देखिए अपने आप यहाँ पर डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। देखिए ठीक है, ये स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ डाउनलोड करके आप अपना विजुअल स्टूडियो कोड इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। डिपेंड करता है कि आपका इंटरनेट का स्पीड कितना है और कितना जल्दी ये डाउनलोड हो जाता है, ठीक है। सिक्सटी एम बी का एक ई फाइल डाउनलोड होगा। उसके बाद जैसे ही फाइल डाउनलोड हो जाएगा तो आप उस फोल्डर में जाएंगे, उस पर राइट क्लिक करके इंस्टॉल कर देंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद विजुअल स्टूडियो कोड कैसा दिखता है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। जब इंस्टॉल हो जाएगा तो आप विजुअल स्टूडियो कोड के आइकन पर क्लिक करेंगे या फिर टास्क मैनेजर में सर्च करके देखेंगे और वहाँ पर विजुअल स्टूडियो कोड का लिंक आएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके का सॉफ्टवेयर ओपन होगा, एडिटर ओपन होगा। यहाँ पर आप सिलेक्ट करके यहाँ से आप ओपन फोल्डर कर सकते हैं। जो आप प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे तो उस फोल्डर को यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। यहाँ से करिए या फिर यहाँ से ओपन फोल्डर पर क्लिक करके उस फोल्डर को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। सब कुछ मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा आगे अभी आने वाले वीडियोज में। या फिर चाहते हैं कि विजुअल स्टूडियो कोड से ही अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करूँ तो यहाँ से टर्मिनल में जाइएगा, यहाँ पर न्यू टर्मिनल कीजिएगा तो यहाँ पर आपका सी एल आई ओपन हो जाएगा। इसी को हम बोलते हैं कमांड लाइन इंटरफेस, ठीक है। यहाँ पे जो भी कमांड लिखेंगे, इंटर हिट करेंगे, उस कमांड के अकॉर्डिंग यहाँ पर वर्क होगा। आप प्रोजेक्ट भी क्रिएट कर सकते हैं, कंपोनेंट क्रिएट करेंगे, सर्विसेज क्रिएट करेंगे, हर चीज़ हम यहीं से क्रिएट करेंगे। पाइप वगैरह जो भी क्रिएट करना होगा सब कुछ इसी कमांड लाइन इंटरफेस से हम क्रिएट करके देखेंगे। एक चीज़ तो ये क्लियर हो गया। अगला है कि हमें नोड जीएस इंस्टॉल करना होगा। नोड जीएस इंस्टॉल करने के लिए हमें जाना होगा नोड जीएस के ऑफिशियल वेबसाइट node J S dot O R G पर, ठीक है। आप डायरेक्टली अगर टाइप नहीं करते हैं तो गूगल में जाकर सर्च करेंगे। यहाँ से देखिए, इस पर क्लिक कीजिएगा, गूगल टाइप कीजिएगा, यहाँ पर आप सर्च कीजिएगा नोड जेएस, तो ये भी आपको बता देगा कि नोड जेएस का ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर node J S dot O R G, यहाँ से भी क्लिक करेंगे तो इस वेबसाइट पर आ जाएंगे, ठीक है। या तो डायरेक्टली टाइप कर लीजिए या फिर गूगल में सर्च करके आइए। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाएगा, एक तो करंट दिखाएगा जो लेटेस्ट वर्जन है 15.2.1, इसको इंस्टॉल नहीं करना है, ठीक है। आपको L T S version, L T S का मतलब होता है लॉन्ग टर्म सपोर्ट। अभी ये इससे पिछला वर्जन है 14.15.1 चल रहा है, रिकमेंडेड फॉर मोस्ट यूजर्स। बहुत सारे यूजर्स इसी को यूज करते हैं, मैं भी इसी को यूज करता हूँ क्योंकि इसमें सपोर्ट अवेलेबल है। अभी ये करंट वर्जन हो सकता है कोई इशू चल रहा हो, ठीक है, तो इसको हम डाउनलोड नहीं करते, इसको इंस्टॉल डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद उस पर राइट क्लिक करके इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, या फिर डबल क्लिक करेंगे तो इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा, इंस्टॉल करेंगे, नेक्स्ट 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 करेंगे तो इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद आप टास्क बार में सर्च कीजिएगा नोड, नोड तो आएगा इस तरीके से नोड जीएस कमांड प्रॉम्प्ट, ठीक है, इसको इंटर हिट कीजिएगा, ठीक है, तो इस तरीके से ओपन हो जाएगा नोड जीएस का कमांड प्रॉम्प्ट। देखिए आपका जो सीएमडी है, अलग से जो कमांड प्रॉम्प्ट होता है, जो विंडोज का होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम का होता है, वो नहीं है, ये नोड जीएस का कमांड प्रॉम्प्ट है। ये तभी ओपन होगा जब आपके सिस्टम में नोड जीएस इंस्टॉल होगा, ठीक है। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि आपके सिस्टम में अब नोड जीएस का कौन सा वर्जन इंस्टॉल है। यहाँ पर लिखिए नोड डैश वी, ये सारे जो कमांड बता रहा हूँ मैं, आप नोट कर सकते हैं, ये बार-बार काम में आएगा या कोई पूछ भी सकता है इंटरव्यू में, ठीक है। मैं एक एक चीज़ इंस्टॉल कर करके आपको बताते जा रहा हूँ कि कौन सा चीज़ इंस्टॉल होने के बाद उसको कैसे चेक करते हैं कि कौन सा वर्जन इंस्टॉल है और इंस्टॉल है भी कि नहीं। तो जैसे इंस्टॉल हो जाएगा तो नोड डैश भी करेंगे, इंटर हिट करेंगे तो बता देगा 14.15.1 वर्जन नोड का इंस्टॉल है इस सिस्टम में। मैं पहले से इंस्टॉल करके रखा हूँ इसलिए कि अगर मैं यहाँ पर इंस्टॉल करने लगूंगा तो इट विल टेक टाइम और वीडियो का लेंथ बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो जो भी चीज़ें इंस्टॉल करना है अभी मैं सब कुछ इंस्टॉल करके रखा हूँ पहले से, इसीलिए कि ताकि मैं आपको समझा सकूँ। अगर ये अभी इंस्टॉल करने लगूंगा तो वीडियो बहुत लंबा खिंच जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। ये हो गया। जैसे ही मैंने अभी बताया कि नोड इंस्टॉल होने के बाद एनपीएम अपने आप इंस्टॉल हो जाता है, तब एनपीएम भी चेक करना होगा आपको कि एनपीएम को कैसे चेक करेंगे इंस्टॉल हुआ है कि नहीं। तो उसके लिए आपको लिखना होगा एनपीएम डैश वी, तो ये बता देगा कि कौन सा वर्जन 6.14.8 वर्जन इंस्टॉल हो चुका है एनपीएम का भी, अपने आप इंस्टॉल हो जाएगा। आप भी ऐसे ही चेक कीजिएगा, नोट कर लीजिए इन दोनों कमांड को। जैसे ही एनपीएम इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद मैंने आपको बताया कि एंगुलर का सीएलआई इंस्टॉल करना होगा। एंगुलर का सीएलआई इंस्टॉल करने के लिए उसके लिए भी वेबसाइट है, देखिए अभी मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूँ, इसका भी वेबसाइट है, यहाँ पर लिखिए गूगल, ठीक है, एंगुलर सीएलआई इस तरीके से लिखेंगे तो आप एंगुलर के C L I dot angular dot I O पर जाएंगे, यहाँ पर आपको मिल जाएगा command N P M install dash G, इसको आप कॉपी कर लीजिए, या फिर मैंने अभी आपको जो दिखाया कमांड ये वाला यहाँ पर अभी मैं दिखाता हूँ, देखिए ये तो नोट विजुअल स्टूडियो कोड के बताया, नोड के लिए ऐसे आप जाएंगे नोड जैसे और आर जी पर, और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे स्क्रीन पर कि एन पी एम इंस्टॉल लिखा हुआ है। इसको भी यहाँ से भी आप टाइप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसको क्या कर-, करना है, टाइप कर लीजिए N P M install dash G, या फिर कॉपी करके वहाँ पर पेस्ट कर लीजिए वेबसाइट से डायरेक्टली। कहाँ पर, इस नोड कमांड प्रॉम्प्ट पर। यहाँ पर आप बस पेस्ट कर दीजिए और इंटर हिट करेंगे तो इंस्टॉल शुरू हो जाएगा, इंस्टॉलेशन। ऐसे इंटर करेंगे देखिए इंस्टॉलेशन शुरू हो जाएगा, देखिए स्टार्ट हो गया। मैं अभी इसको बंद कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि हमने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है। अभी मैंने इसको टर्मिनेट कर दिया, ठीक है। इसी तरीके से आपको करना है इंस्टॉल। जैसे सी एल आई इंस्टॉल हो जाएगा तो इसको भी आप चेक करेंगे, एन जी स्पेस भी लिखिएगा, ठीक है, तो ये स्क्रीन आ जाएगा Angular C L I eleven point zero point two, मतलब Angular 11 इंस्टॉल हो चुका है इस लैपटॉप में, ठीक है। नोड भी बता रहा है यहाँ पर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है, सब कुछ बता देगा, और यहाँ पर Angular सी एल आई लिखा हुआ जाएगा। अगर ये स्क्रीन आपके नोड जेएस के कमांड प्रॉम्प्ट पर दिख रहा है, इसका मतलब ये है कि आपके लैपटॉप में इंस्टॉल हो चुका है, आपका लैपटॉप रेडी हो चुका है एंगुलर में काम करने के लिए। बस इतना ही इंस्टॉल करना है। जैसे इंस्टॉल हो जाएगा, अब आप अपना प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हैं एंगुलर में, ठीक है। अब प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए आपको क्या करना होगा, देखिए मैं इसको थोड़ा सा ऊपर चलता हूँ। अब मान लीजिए कि आपको किसी ड्राइव में प्रोजेक्ट क्रिएट करना है, ठीक है, तो आप उस ड्राइव में जाइए, मान लीजिए एफ ड्राइव में जाना है, एफ में मैं आ गया, ठीक है। उसके बाद अब आपको क्या करना है कि एफ ड्राइव के अंदर कोई फोल्डर है जिसमें आप प्रोजेक्ट क्रिएट करना चाहते हैं, तो उस फोल्डर में आप जाएंगे। उस फोल्डर में जाने के लिए लिखेंगे आप सी डी, मान लीजिए प्रोजेक्ट्स नेम से कोई फोल्डर है, ठीक है, इसमें इंटर किया तो ये प्रोजेक्ट फोल्डर में आप आ गए, ठीक है। अब यहाँ पर आप प्रोजेक्ट अपनी मर्जी से जिस नेम से प्रोजेक्ट क्रिएट करना है वो लिखिए। उसके लिए लिखना होगा एन जी, एन जी का मतलब होता है एंगुलर, एन जी न्यू मतलब नया कोई प्रोजेक्ट क्रिएट करने जा रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर कोई प्रोजेक्ट का नेम दीजिए, जैसे मान लीजिए हम देते हैं आ, टेस्ट, किसी नेम से आप कर सकते हैं, या फिर डेमो प्रोजेक्ट, इस तरीके से कुछ लिखते हैं हम, डेमो प्रोजेक्ट, ठीक है, इस तरह से लिखते हैं। जैसे इंटर हिट करेंगे, ठीक है, जैसे इंटर हिट करेंगे तो ये पूछेगा स्ट्रिक्ट मोड के लिए। देखिए आ गया कि do want to enforce stricter type checking. देखिए ये बोल रहा है कि क्या इस प्रोजेक्ट को स्ट्रिक्ट मोड में क्रिएट करना चाहते हैं। अगर वाई क्लिक करेंगे तो स्ट्रिक्ट मोड में आपका प्रोजेक्ट क्रिएट होगा। स्ट्रिक्ट मोड का मतलब होता है कि आपका जो कोड होगा, जैसे कोई बग आप लिखेंगे तो आपको कंपाइल टाइम पर ही एरर देगा, ठीक है, मतलब कि मेंटेनेबिलिटी को इम्प्रूव कर देता है, सेटिंग चेंज कर देता है इसका। स्ट्रिक्ट मोड का मतलब ही होता है कि आप उसके रूल्स को फॉलो करो, ठीक है। अगर स्ट्रिक्ट मोड में आप नहीं बन लिखते हैं तो आप कुछ थोड़ा बहुत सिंटेक्स एरर लिखते हैं तो वो उसको इग्नोर कर देता है, काम करने देता है। लेकिन स्ट्रिक्ट मोड में करते हैं तो छोटी-छोटी चीज़ें भी ये चेक करेगा और आपको आगे नहीं बढ़ने देगा, कंपाइल टाइम पर देगा, बोलेगा ठीक करो, मतलब कि आपका प्रोजेक्ट जो है बग फ्री बना देगा, बग को कैच करता है अहेड ऑफ टाइम पर, ठीक है, मतलब एओटी इसको बोलते हैं, ठीक है। तो Angular 10 में क्या होता था कि हम वहाँ पर प्रोजेक्ट क्रिएट करते टाइम यहीं पर डैश डैश स्ट्रिक्ट मोड लिख देते थे। अभी भी आप strict dash dash strict mode लिखेंगे तो ये, ये जो है नहीं पूछेगा। अगर मैंने यहाँ पर नहीं लिखा तो इसलिए पूछ लिया इसने, ठीक है। अगर आप यहाँ पर वाई क्लिक करके करेंगे तो स्ट्रिक्ट मोड में आपका प्रोजेक्ट क्रिएट करना शुरू कर देगा। अब यहाँ पर नहीं, अब यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन पूछेगा कि would you like to add Angular routing. ये ऑप्शन कब ऐड हुआ था? Angular 7 में। Angular 7 से पहले ये भी अब क्वेश्चन नहीं पूछता था कि Angular राउटिंग ऐड करना चाहते हैं कि नहीं। Angular 7 में ये ऑप्शन आ गया था। यहाँ पर वाई क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर बोलेगा कौन सा सी एस एस ऐड करना चाहते हैं, एरो बटन से आप चूज कर सकते हैं। ये भी Angular 7 में ऐड हुआ था। ये सी एल आई में ऐड किए गए हैं। देखिए सी एल आई में बहुत सारे कमांड ऐड किए गए। Angular 6 में ऐड किया गया था एन जी अपडेट, लेकिन प्रोजेक्ट क्रिएट करते टाइम पहली बार Angular 7 में ऐड किया गया ये दोनों ऑप्शन, Angular का राउटिंग के लिए और इस सी एस एस के लिए। Angular 10 में ऐड किया गया क्या? स्ट्रिक्ट मोड के लिए। वही चीज अब यहाँ पर Angular 11 में भी पूछता है कि स्ट्रिक्ट मोड में आप क्रिएट करना चाहते हैं क्या। तो ये सारी चीजें aapke mind में होना चाहिए किस वर्जन में क्या क्या आया था। जो भी चीजें मैं बोल रहा हूँ तो इसको आप नोट कर सकते हैं। कोई कंफ्यूजन होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद जब इंटर हिट करेंगे तब आपका प्रोजेक्ट क्रिएट होना शुरू होगा। अभी मैं इसको टर्मिनेट करता हूँ क्योंकि हमने ऑलरेडी प्रोजेक्ट क्रिएट करके रखा है आपके लिए। क्योंकि अभी क्रिएट करूंगा तो डिपेंड करता है कि आपका इंटरनेट का स्पीड क्या है, ठीक है। क्योंकि प्रोजेक्ट क्रिएट करते टाइम बहुत सारे पैकेजेज इंस्टॉल होते हैं, ठीक है। पैकेज इंस्टॉल होते हैं तो उसके लिए इंटरनेट की जरूरत होगी। आप भी क्रिएट करेंगे, अगर वो टाइम लेता है तो आप पेशेंस रखेंगे क्योंकि ये टाइम लेता है। प्रोजेक्ट क्रिएट करने के बाद आप देखेंगे तो 1400 समथिंग फाइल्स और फोल्डर क्रिएट हो जाते हैं। अभी मैं दिखाने वाला हूँ कि जो प्रोजेक्ट हमने क्रिएट किया है वो उसके अंदर कितने सारे पैकेज इंस्टॉल हो गए, ठीक है। तो हमने प्रोजेक्ट क्रिएट किया है इस नेम से N G my A N G eleven app, ठीक है। इस तरीके से इन इंटरनेट किया तो देखिए इस फोल्डर में आ गया मैं। इस फोल्डर को देखिए, अभी मैं आपको फोल्डर को ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए ये प्रोजेक्ट है माई एन जी इलेवन ऐप। इसके अंदर देखिए इतने सारे फाइल्स और फोल्डर है। इसके अंदर जो नोड मॉड्यूल है इन सब के बारे में हालांकि मैं बताने वाला हूँ फोल्डर स्ट्रक्चर के बारे में, किस फाइल और फोल्डर का क्या मतलब होता है। देखिए नोड मॉड्यूल के अंदर सारे पैकेज मिलेंगे। देखिए कितने सारे पैकेज इंस्टॉल हुए हैं, बहुत सारे पैकेज इंस्टॉल हो जाते हैं बाय डिफॉल्ट। इसको कौन कर रहा है मैनेज? एनपीएम।
ठीक है, देखिए इतने सारे पैकेजेज अपने आप इंस्टॉल हो जाते हैं। एक एक फोल्डर के अंदर भी बहुत सारे उसके डिपेंडेंसी इंस्टॉल है। देखिए इतना सारा सब कुछ इंस्टॉल हो जाता है, इतने सारे फाइल और फोल्डर क्रिएट हो जाते हैं। नोड मॉड्यूल कंटेनर है सारे पैकेजेज का, जो आप पैकेज इंस्टॉल करेंगे या फिर बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल होगा। अलग से भी आप इंस्टॉल करेंगे कोई पैकेज तो उस पैकेज का भी फोल्डर इसी के अंदर बन जाएगा। ये सब कुछ आगे हम इस सीरीज में देखने वाले हैं। ठीक है, तो node JS node dot node underscore modules folder के अंदर ये सारे होते हैं। अगर आपसे कोई पूछता है तो आप बताएंगे कि ये कंटेनर है पैकेजेस के फोल्डर्स के। ठीक है, इसको मैनेज कौन करता है? नोड जेएस। नोड जेएस का जो मैनेजर है एनपीएम। ठीक है, एक चीज़ तो क्लियर हो गया। इसके अंदर एसआरसी फोल्डर है, यही आपका मेन फोल्डर है, इसके बारे में मैं आगे बताने वाला हूँ। ठीक है, अब इसको मैं आपको क्या करता हूँ कि सर्व करके दिखाता हूँ। एनजी सर्व करेंगे तो ये प्रोजेक्ट क्या होगा, कंपाइल हो जाएगा। देखिए कमांड प्रॉम्प्ट पर आइए, उस फोल्डर में आपको जाना होगा। अभी तो मैं आपको इन नोड जैसे कमांड प्रॉम्प्ट से सिखा रहा हूँ। अभी जब मैं चलूँगा विजुअल स्टूडियो कोड में आगे आने वाले वीडियोज में, तो वहाँ से भी कम, कंपाइल करना और सर्व करना सिखाऊंगा। ठीक है, यहाँ पर मैं लिखता हूँ एनजी सर्व, इंटर हिट करेंगे। यहाँ पर लोग गलती क्या करते हैं, बहुत सारे लोग जो सीखने वाले हैं वो उस फोल्डर में नहीं जाते जहाँ पर क्लिक क्रिएट किया वहीं पर उसी फोल्डर में जाकर इंसर्ट करते हैं। लेकिन नहीं, जिस नेम से आपने प्रोजेक्ट क्रिएट किया उस फोल्डर में जाइए, तब एनजी सर्व करेंगे, तब आपका एप्लीकेशन कंपाइल होगा। देखिए कंपाइलिंग स्टार्ट हो गया है। ठीक है, ये थोड़ा सा टाइम लेता है, मैक्सिमम वन मिनट, या फिर आपका स्पीड सही है, रैम सही है तो जल्दी कंपाइल होता है। देखिए कंपाइल हो गया, कंपाइल सक्सेसफुली। ठीक है, ये जो लुक दिख रहा है ये 11 में आपको इस तरीके से दिख रहा है। पहले एक ही लाइन में सब दिखाता था, vendor dot JS, polyfill dot JS, सब कुछ एक लाइन में दिखा देगा कि ये कंपाइल हुआ है। पांच फाइल क्रिएट होते हैं। ये सब कुछ आगे मैं आप लोग को बताऊंगा कि किस फाइल के अंदर क्या क्या जाता है। जब आप एप्लीकेशन को बिल्ड करते हैं तो यही पांच फाइल वहाँ पर भी क्रिएट होता है डिस्ट फोल्डर के अंदर। सब कुछ आगे मैं बताने वाला हूँ। ये कंपाइल हो गया। ये कंपाइल होने के बाद अब आपको क्या करना होगा, लोकल होस्ट 4200 इस लिंक पर जाना होगा। 4200 जो है एंगुलर का डिफॉल्ट पोर्ट है। ठीक है, इस पोर्ट पर जाएंगे तो ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। ठीक है, देखिए ब्राउजर में चलिए, यहाँ पर लिखिए लोकल होस्ट 4200, तो देखिए ये डिफॉल्ट पेज ओपन होगा। ठीक है, इसी तरीके से आपका डिफॉल्ट पेज दिखेगा। यहाँ पर दिख रहा है आपके प्रोजेक्ट का नेम, यहाँ पर क्या दिखा रहा है कि आपके प्रोजेक्ट का my N G eleven app is running, ये रन कर रहा है। रिसोर्सेज आ गया। इस तरीके से आप किसी पर क्लिक करके आप देख सकते हैं, इन्होंने कुछ लिंक्स वगैरह डाल रखा है। यहाँ पर एक कमांड बता दिया है कि कंपोनेंट क्रिएट करने के लिए कमांड क्या होता है। इस तरीके के सारे कमांड मैं आगे बताने वाला हूँ, हर चीज़ हम क्रिएट कर करके देखेंगे।
तो ये है आपका इंस्टॉलेशन ऑन डेवलपमेंट एनवायरनमेंट को सेटअप करने का तरीका। इसी तरीके से आप करिए। अगर आपको कोई दिक्कत आता है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम आपका हेल्प करेंगे हंड्रेड परसेंट, ठीक है। क्योंकि इस, बिना इंस्टॉलेशन के आप आगे प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे। इंस्टॉलेशन रेडी रखिए, अगर आपका इंस्टॉलेशन हो जाता है तो आप हमें बता सकते हैं इंस्टॉलेशन रेडी हो चुका है, कमेंट कर सकते हैं, हमें अच्छा लगेगा, ठीक है। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी aapke mind me koi कंफ्यूजन हो तो कमेंट करिए, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, क्योंकि एक एक लाइक आपका हमारा बहुत ज़्यादा मनोबल बढ़ाता है और अच्छे से हम स्टडी करके आपके लिए अच्छा अच्छा वीडियो लेकर आते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।
अगर आप बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप बहुत ही बड़े कॉर्पोरेट में काम करें बिल्कुल ही प्रॉपर तरीके से प्रोफेशनल की तरह और अच्छे से इंटरव्यू क्रैक कर सकें, अपने सैलरी को हाई दे सकें एक अच्छा सा, तो आप हमारा online class ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें हम आपको प्रोवाइड करते हैं बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग, जिसमें कि पूरा एंगुलर कवर कराया जाता है, एंगुलर 2 से लेकर 10 तक के सारे कंसेप्ट, पूरा का पूरा टाइप स्क्रिप्ट, क्योंकि आपको टाइप स्क्रिप्ट में कोडिंग करना होता है। पूरा R X J S library हम कवर कराते हैं अपने online class में, जो कि बहुत लोग नहीं पढ़ाते हैं, आप कहीं क्लास करने जाते हैं तो वो पूरा आपको कवर कराया जाएगा, क्योंकि R X J S library जो है एंगुलर का हार्ट माना जाता है। ये सारी चीज़ें जो चीज़ मैं बोल रहा हूँ आपको यूट्यूब पर आपको कॉर्पोरेट लेवल का नहीं मिलेगा, कोई नहीं डालता है। ये सारे पेड होते हैं और क्लास में बहुत ही कॉर्पोरेट लेवल का पढ़ाया जाता है। हमारा क्लास जो है इसी चीज़ के लिए फेमस है कि हम कॉर्पोरेट लेवल का ट्रेनिंग देते हैं। इसके अलावा हम आपको सिखाएंगे एंगुलर मटेरियल और बूटस्ट्रैप भी कैसे यूज करते हैं एंगुलर में, ये सब कुछ आपको सिखाया जाता है। एपीआई इंटीग्रेशन सिखाया जाता है, एपीआई बनाना सिखाया जाता है, मतलब कि बैकएंड वाला पार्ट भी हम सिखाते हैं अपने क्लासेज में। उसके बाद प्रोजेक्ट ट्रेनिंग दिया जाता है। प्रोजेक्ट ट्रेनिंग में आपको ई कॉमर्स का एप्लीकेशन डेवलप करना सिखाया जाएगा, जो कि, अ, बहुत ही कॉर्पोरेट लेवल का होगा, बहुत ही ब्रॉड लेवल का होगा, जैसे कि आप फ्लिपकार्ट, अमेजोन यूज करते हैं, उस लेवल का एप्लीकेशन डेवलप करना आपको सिखाया जाएगा। तो आप हमारा online class ज्वाइन करके अपने सैलरी को एक अच्छा सा हाइक दे सकते हैं, इंटरव्यू क्रैक कर सकते हैं। देखिए, अगर आप कहीं से पढ़ते हैं, दो तरीके होती है कि अगर आप मान लीजिए कि आप किसी इंस्टीट्यूट में पढ़ने जाते हैं तो इंस्टीट्यूट में आपको कौन पढ़ाता है, एक तरीके से वो टीचर होगा, फैकल्टी होगा। और सच्चाई ये है कि टीचर या फैकल्टी कौन बनता है, जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जॉब नहीं ले पाता है, जो खुद ही जॉब नहीं ले पाया तो आपको क्या ट्रेनिंग देगा, वो आपको केवल बुक वाला नॉलेज देकर आपको भेज देगा। लेकिन आप वही पढ़ के आप जब जाते हैं कंपनी में काम करने तो आप वहाँ पर काम नहीं कर पाते हैं, फिर आपको भागकर अच्छे से स्टडी करना पड़ता है, या फिर तो आपको आप काम नहीं कर पाएंगे, बोरियत फील करेंगे, या फिर आपको निकाल दिया जाएगा। और हमारा क्लास किस लिए फेमस है, क्योंकि हमारे यहाँ कोई टीचर नहीं है, हमारा जो टीम है, जो हम लोग हैं, किसी न किसी बड़े एमएनसी में काम करते हैं, तो हम लोग वही चीज़ अपने ट्रेनिंग में प्रोवाइड करते हैं जो डायरेक्टली कॉर्पोरेट में किया जाता है, काम किया जाता है, रियल चीज़ें हम आपको बताते हैं। इसलिए हमारा क्लास फेमस है। जो हमारे यहाँ से ट्रेनिंग ले लेता है उसको कहीं भी इंटरव्यू क्रैक करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है, क्योंकि हम वही चीज़ बताते हैं जो डायरेक्ट इंटरव्यू में पूछा जाता है। सामने वाले को लगता है कि आपके पास प्रॉपर नॉलेज है, एक दो साल से आपने काम किया है, उस लेवल का नॉलेज हम अपने क्लास में ज्वाइन क्लास में हम पढ़ाते हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उस पर क्लिक करके अभी विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट sahosoft dot com पर और अपना बैच चूज कीजिए, चेकआउट कीजिए और क्लास ज्वाइन कर लीजिए। कल से ही अपना क्लास आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप इंक्वायरी करना चाहते हैं तो हमारे ऑफिशियल मोबाइल नंबर्स भी अवेलेबल है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या इस वीडियो के स्क्रीन पर भी आपको नीचे में दिख रहा होगा हमारा मोबाइल नंबर। आप तुरंत कॉल कीजिए, इंक्वायरी कीजिए और क्लास ज्वाइन कीजिए।